हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो हम बात करने वाले हैं इग्नू की पेपर चेकिंग के बारे में। आज की इस वीडियो में न केवल बात करूंगा बल्कि आपको दिखाऊंगा इग्नू में दिसंबर 2022 टर्म एग्जाम में आपकी पेपर चेकिंग किस प्रकार से हुई है, जिससे आपको आइडिया लगेगा आपके अपकमिंग एग्जाम के बारे में, किस प्रकार से आपको लिखना है और इग्नू में किस प्रकार से नंबर दिए जाते हैं और कैसे ओवरऑल आपकी पेपर चेकिंग होती है इग्नू के अंदर। आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इग्नू के वो सभी स्टूडेंट जिन्होंने दिसंबर 2022 के टर्म एग्जाम दिए थे या फिर आने वाले टाइम में आप लोग इग्नू के कोई भी एग्जाम देने वाले हो। आज की इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे, कंप्लीट डिटेल में बताएंगे। आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट वीडियो अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहे। आज स्टूडेंट बात करते हैं इग्नू के पेपर चेकिंग के बारे में और आपको दिखाते हैं कंप्लीट रियलिटी किस प्रकार से आपकी पेपर चेकिंग होती है। ओके, दिसंबर 2022 के टर्म एग्जाम जैसा कि आपको पता है, आंसर शीट देख लीजिए, फ्रंट पेज कैसा होता है ये भी आपको आइडिया होना चाहिए। अगर आप पहली बार इग्नू में एग्जाम देने जा रहे हो तो इस प्रकार का फ्रंट पेज रहता है जिसमें आपको इनरोलमेंट नंबर पहले डिजिट में जो फिगर में रहता है, फिर वर्ड्स में, उसके बाद में एग्जाम सेंटर कोड, फिर आपका डे एंड डेट आपको मेंशन कर देती है, प्रोग्राम कोड, और यहाँ पे स्टूडेंट ने गलती से प्रोग्राम कोड और कोर्स कोड दोनों सेम लिख दिया है, लेकिन यहाँ पे क्या आना चाहिए था, यहाँ पे प्रोग्राम कोड, then उसके बाद में कोर्स कोड, इधर कोर्स टाइटल, इधर मीडियम सेलेक्ट करने का ऑप्शन होता है। और जैसा कि मैंने आपको एक वीडियो के माध्यम से बताया था किस मीडियम में आप एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं, इंग्लिश में पेपर देना चाहते हैं, आप दे सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन होता है मीडियम सेलेक्ट करने का, और जो पेपर होते हैं ऐसे जिसमें बाइलिंगुअल ऑप्शन होते हैं उसमें आपके पेपर दोनों ही लैंग्वेज में मिलता है आपको, तो चॉइस रहती है आप किसी मीडियम में पेपर दीजिए। हम टॉपिक पे आते हैं, बात करते हैं पेपर चेकिंग को लेकर। पहले तो आंसर शीट देख लीजिए जिससे आपको आइडिया लगेगा किस प्रकार से आंसर प्रेजेंट करने हैं। अगर मैं इस स्टूडेंट की बात करूं तो इनकी राइटिंग में थोड़े इश्यूज़ हैं भाई। अगर आप ऐसी राइटिंग लिखोगे तो कहीं ना कहीं चेक करने वाले को इश्यूज़ हो सकते हैं और फिर नंबर आपको कम मिल सकते हैं। तो राइटिंग भी आपको एक पॉइंट याद रखना है, राइटिंग पे सुधार करना। इस प्रकार की राइटिंग तो एक्सेप्टेबल नहीं होती है क्योंकि इसमें काफ़ी ऐसी टर्म्स हैं जो पता ही नहीं लग रही लिखा क्या है। ओके, और एक और जो गलती यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ वो ये है, पॉइंट्स पे आंसर नहीं है कोई भी, ठीक है। तो इस प्रकार से नंबर कम मिलने के कारण ये भी बनता है कि अगर आप पॉइंट्स पे नहीं लिख रहे हो। और चेकिंग की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे कि कोई भी सिंगल टिक आपको नहीं देखने को मिलेगा। और ऐसा अमूमन देखा गया है कि इग्नू के जो पेपर चेकिंग है उसमें आपको टिक नहीं करते हैं। कई स्टडी सेंटर सॉरी कई सारे जो रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर हैं जहाँ पे आपकी चेक होती हैं, वहाँ पे कुछ आंसर शीट जो होती है उन पे कोई भी टिक आपको देखने को नहीं मिलता है आंसर शीट के अंदर।
आपको टिक के नाम पे सीधे यहाँ पर आपको नंबर्स देखने को मिलते हैं और कुछ एक जगहों पर आपको नंबर्स भी ऐसे लिखे देखने को मिल जाते हैं, जैसे यहाँ पर थ्री मार्क्स गिवन है। तो ऐसा नहीं है कि टिक नहीं होते हैं। अभी मैं एक और आंसर शीट दिखाता हूँ जिसमें टिक भी हैं और बाहर कुछ इस प्रकार से नंबर गिवन होते हैं। इस वाली आंसर शीट की बात करें तो इसमें भी आपको कहीं पे भी एक सिंगल टिक नहीं देखने को मिलेगा पूरी आंसर शीट के अंदर। अब कोई भी पेज देखिए, किसी पर भी आपको एक सिंगल टिक नहीं देखने को मिलता है। अनदर की बात करते हैं, इसमें आपको टिक भी देखने को मिलेगा, चेक प्रॉपर किया गया है, मार्क्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे चेक का साइन भी है, यहाँ पे टिक भी किया गया है, इसके अलावा यहाँ पे भी टिक किया है और यहाँ पे नंबर भी दिए गए हैं। आगे बात करें तो यहाँ पे भी आपको टिक देखने को मिलता है और यहाँ पे मार्क्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे देखिए टिक है और यहाँ पे नंबर भी दिए गए हैं। तो ऐसा नहीं है कि हर एक में आपका और सेम चीज़ देखने को मिलेगी, सिंगल टिक भी नहीं है, ऐसा नहीं है। डिफरेंटली जैसा कि मैंने कहा था, जो अलग-अलग चेकर्स होते हैं वो अपने अकॉर्डिंग चेक करते हैं और ऐसा कोई रूल नहीं है कि आप अंदर टिक नहीं कर सकते या फिर अंदर मार्क्स नहीं दे सकते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत सारी आंसर शीट पे आपकी करेक्शन तो नहीं, लेकिन हाँ टिक किया जाता है प्रॉपर और कट भी किए जाते हैं। अगर जैसे मान लीजिए आपने पेज ब्लैंक छोड़ दिया, वहाँ पे कट सिंपली देखने को मिलेगा और मार्क्स भी आपको देखने को मिलते हैं आपने लिखा है उसके अकॉर्डिंग, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। क्योंकि कई बार मेरे पास सवाल आते हैं आपके कि सर ऐसा तो नहीं है इग्नू में टिक नहीं किए जाते, तो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ठीक है। अब कुछ विशेष बिंदुओं पे बात कर ली जाए जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे इग्नू के एग्जामिनेशन देते वक्त आपको किन बातों का विशेष तौर पे ख्याल रखना है। पहला, राइटिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए। कोई भी एग्जाम दे रहे हो लिखने का जिसमें है तो आपकी राइटिंग बहुत ही की रोल अदा करती है। अगर आपकी राइटिंग अच्छी है तो आपको नंबर कहीं ना कहीं अच्छे मिलते भी हैं। अब ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ राइटिंग के बेसिस पे जा रहे हो, आपको लिखना भी होगा, यानी कि आपकी तैयारी अच्छी होनी चाहिए। तैयारी कैसे करनी है इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी हमने वीडियोस के माध्यम से आपको बताया है कैसे आपको पढ़ना है और एग्जैक्टली क्या पढ़ना है, ताकि आप इग्नू के एग्जामिनेशन ना केवल पास हो पाएँ बल्कि एक अच्छे स्कोर भी क्रिएट कर पाएँ। खैर आगे बात करते हैं अनदर पॉइंट पे। राइटिंग के साथ में डेर एक और चीज़ जो प्रेजेंटेशन है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप कोई भी एग्ज़ाम लिख रहे हो उसमें प्रेजेंटेशन अच्छी है तो नंबर मिलते हैं अच्छे। जैसे बात करें डायग्राम का आप सहारा ले सकते हो, इसके अलावा आप पॉइंट्स में अपने आंसर्स को लिख सकते हो जो कि आपको कहीं ना कहीं एक की एडवांटेज दे देते हैं जिस बेसिस पे आपके नंबर अच्छे मिलते हैं। क्योंकि पॉइंट्स में लिखा है यानी कि टीचर्स को लगता है हाँ कि वैल्यूएबल पॉइंट्स लिखे हैं, सजेस्टेड है, और इसके अलावा एक प्रेजेंटेशन अच्छी रहती है अगर आप पॉइंट्स में लिख रहे हो तो ओवरऑल आपके नंबर पे असर पड़ता ही है। अगर आप इस पे में आंसर्स लिख के आ रहे हो जिसमें कहीं ना कहीं चेक करने वाले की हालत ख़राब हो जाए तो वहाँ पे दिक्कत होगी।
सो खैर, इन बातों का विशेष तौर पे ख्याल रखना है। एक और पॉइंट मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि बहुत सारे स्टूडेंट आप में से तैयारी करने का सही समय पूछते हैं। देखिए, तैयारी आप जब भी आपके एग्जामिनेशन डेट्स आ जाती हैं उसके बाद स्टार्ट कर सकते हैं। ओवरऑल अगर बात करें तो दो से तीन मंथ भी आपके इनाफ रहते हैं इग्नू के एग्जामिनेशन की तैयारी के। इसके अलावा जो ऐसे स्टूडेंट हैं, क्योंकि कई ऐसे स्टूडेंट होंगे जो प्रीवियस एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाए, मिनिमम स्कोर नहीं क्रिएट कर पाए, तो आप सभी लोग जो अभी आने वाले टर्म एग्ज़ाम है June 2023 के, उसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसका एग्जामिनेशन फॉर्म ओपन है, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं अपने बैकलॉग पेपर्स के लिए। अब इसके अलावा ऐसे स्टूडेंट होंगे आप में से कई सारे जिनकी ये डाउट होंगे कि सर चेकिंग प्रॉपर नहीं हुई है, हमारे नंबर इतने आने चाहिए थे लेकिन नहीं मिले। मैं मानता हूँ कई बार ऐसा देखा गया है, अमूमन बहुत बार ऐसा देखा गया है कि प्रॉपर चेकिंग नहीं होती, जिस वजह से स्टूडेंट को जितने नंबर मिलने चाहिए नहीं मिलते। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो आप री एवोल्यूशन करा सकते हैं, जिसमें आपकी जो आंसर शीट है दोबारा से Check होगी और बहुत से केसेस में नंबर बढ़ते भी हैं। और स्टूडेंट, इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि या आपको डाउट रहता है कि आपकी आंसर शीट सही से Check हुई है या नहीं, तो आप लोग हमें ईमेल कर सकते हैं, अपनी आंसर स्क्रिप्ट को हम Check करेंगे और आपको बताएंगे कि आपको रीएवोल्यूशन कराना चाहिए या फिर नहीं। पहले आज की इस वीडियो में हमने बात की रीएवोल्यूशन और आपकी आंसर स्क्रिप्ट और पेपर चेकिंग के बारे में। होप कि आपको समझ आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें। ऐसी और वीडियोस पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और अपडेट में एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।